जब से जावे दक्तर ने पाकिस्तान में जाकर पाकिस्तान को उसकी उकात याद दिलाई है तब सले के अब तक लोग उन पर बुरी तरीके से भड़के हुए हैं कुछ दिन पहले ही जावे दक्तर ने पाकिस्तान के चेहरे को सब के सामने बे नकाब किया था पाकिस्तान के लोहॉर में हुए फैस्ट फैस्टिवल में जावेद अक्तर का दिया बयान बेहसुर्कियों में है जहां भारत में उनके इस कदम की सरहना की जा रही है तो यहीं पाकिस्तान के सेलेब्रिटीज और आम जनता उन पर बुरी तरीके से भड़की हुई है कई पाकिस्तानी सेलेब्र ने सोचल मीडिया पर जावेद अक्तर के खिलाब अपनी भड़ास निकाली है सोचल मीडिया पर जावेद अक्तर का एक वीडियो सामने आया था जिसमें पाकिस्तानी को सरयाम खरी खोटी सुनाते नजर आ रहे थे और वहाँ बैठी ओडियस जावेद की बातों पर जम कर तालिय बजा रही थी लेकिन इसे बीच पाकिस्तानी एक्टर सबूर अली का गुशा फूट पड़ा है पाकिस्तानी एक्टर सबूर अली ने इंस्ट्राग्राम हैंडल पर लिखा कोई अपने घर में आकर बेइज़त किया जा रहा है और उस पर खुशी से शोगर मचाय जा रहा है उसको कद मों में बठाय जा रहा है ये कितने शर्म की बात है पड़े लिखे जाहिल लोग अपने देश के टैलेंट को कभी इतनी इज़त नहीं दी मुल्क के बड़े बड़े फंकार चले गए जिनके बास आखरी वक्त में अपने इलास तक के लिए पैसे नहीं थे तब ये टैलेंट के कदरदान लोग कहा थे सब उन्हें आगे कहा जिने अपनी इज़त रखनी नहीं आती उन्हें कोई इज़त नहीं करेगा माना कि आठ के लिए कोई बांडरीज नहीं है लेकिन इज़त के लिए बांडरीज और लाइन ही खीचे जाती है हमारे दिल तो इतने बड़े हैं खैर खैरियत से वापस भीजते हैं और चाय भी पिलाते हैं पाकिस्तानी एक्टेस मेशी खार ने भी वीडियो शेर करते हैं लिखा दूद में मक्खी डाल करने ही देनी चाहिए आप हमारे हम महमान बनके आये थे या इस तरह की बाते करने का कोई सेंस नहीं होता मोका महौल देखकर ही बाते करनी चाहिए सामने की ज़्यादा पर्वा किये आपने ये सोचा कि हिंदुस्तान में आपकी वहवा होगी ये निहायती घटिया बात है और आपसे ऐसी उम्मीद नहीं थी मुझे बड़ा अपसोस होता है पाकिस्तानियों की इस बात से आप कितना वाकिफ हैं आप अपने कोमेंट बॉक्स मिलें के साथ इस अपडेट के लिए चैनल जोरो सब्सक्राइब करें